हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो neet ug स्टूडेंट्स के लिए इम्पोर्टेंट रहने वाली है। गाइस, एक Official notice जारी किया गया है काउंसलिंग result को लेकर, तो आज मैं इस वीडियो में यही आपको बताने वाली हूँ। ये आप सभी को पता है, round one, round two, all India quota और state quota का जो result है वो अनाउंस हो चुका है। ठीक है, तो क्या ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन जारी की गई है इन राउंड्स के लिए और आगे जो कंडक्ट होने वाले हैं मोप और स्ट्रे वैकेंसी राउंड, तो ये Official notice किसके रिगार्डिंग है वो हम देख लेते हैं। तो आगे चलने से पहले गाइज, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको neet ug all India quota और state quota से रिलेटेड की पल पल की अपडेट टाइम टू टाइम मिलती रहे। ठीक है, क्योंकि अगर एक भी इन्फॉर्मेशन मिस हो जाती है तो आप लोगों को एक बड़ा नुकसान हो सकता है अगर आप एडमिशन लेने चाह लेना चाह रहे हैं तो। ठीक है, तो देखते हैं हम जो Official notice जारी हुआ है उसको। तो गाइस, सबसे पहले ये जो Official notice है ये केरला स्टेट की तरफ से है और इनने जो फर्स्ट अलॉटमेंट पब्लिश किया है उसको लेकर है। तो फर्स्ट अलॉटमेंट किसके रिगार्डिंग पब्लिश हुआ है, क्योंकि फर्स्ट राउंड का तो बहुत पहले काउंसलिंग और result तो आ चुका है, ये आप सभी को पता है। तो ये जो आपके आयुष कोर्सेज है, Ayurveda, homeopathy, Siddha, pharmacy, agriculture, veterinary, forestry, fisheries, cooperation and banking, climate change, इन सब के ऊपर जो है आ, लिस्ट आपकी आउट हो चुकी है, उन्हीं को लेकर है। तो आप देख सकते हैं the first phase centralise allotment to the to the Kerala Ayurveda, homeopathy, ये जो कोर्सेज है इन सभी का एकेडमिक ईयर 22 से 23 के लिए पब्लिश हो चुका है। ये ऑफिशियल वेबसाइट दी गई है, यहाँ पर पब्लिश हुआ है। तो जो भी अलॉटमेंट है वो आप देख सकते हैं। सबसे पहले 24 घंटे का टाइम दिया गया है आ, कि अगर आपको result से कोई भी डाउट, कोई भी प्रॉब्लम होती है तो पर्टिकुलर ईमेल आईडी दी गई है, वहाँ पर आप मेल कर सकते हैं। ओके, उसके बाद जो नेक्स्ट दिया गया है, जो कैंडिडेट को प्रिंट आउट ले ले, ले लेना चाहिए जो भी अलॉटमेंट मेमो है उनका होम पेज का, उसका फ्रॉम द होम पेज। तो अलॉटेड कैंडिडेट्स को डाउनलोड करना है data sheet containing the basic details of the candidate by clicking the menu item data sheet. ठीक है, मेन्यू आइटम के ऊपर क्लिक करेंगे, डेटा शीट अवेलेबल हो जाएगी, वो आपको डाउनलोड कर लेनी है। आफ्टर that candidate जो भी रिसीव करते हैं अलॉटमेंट, उनको remit the fee shown in the allotment memo to the allotted colleges itself and should join the course और कॉलेज allotted from twenty ninth November to second December. उनतीस से सेकेंड दिसंबर तक उनको एडमिशन ले लेना है, मतलब जो भी कॉलेज उनको अलॉट हुआ है वहाँ पर उनको रिपोर्ट करना है। उसके बाद जो फ़ी डिटेल है जो दी गई है as the fee Of twenty two to twenty three academic year is not yet fixed in self financing colleges. अब तक फिक्स नहीं की गई है सेल्फ फाइनेंसिंग कॉलेजेस के अंदर, तो वो कैंडिडेट जिनको भी अलॉटमेंट मिला है सेल्फ फाइनेंस कॉलेजेस के अंदर उनको प्रोविजनली पे करनी होगी कुछ फिक्स, अ, डिपॉजिट जो कि 21-22 के अंदर थी वही उनको करनी होगी। And they have to pay the balance fee in case if the fee to be fixed by the admission supervisory committee government और honourable high court of the academic year 22 to 23 is higher than that of 21 to 22 for this colleges. ठीक है, इसमें सिंपल सिंपल बात ये बोली गई है कि अभी तक फीस डिसाइड नहीं की गई है, लेकिन जो 21-22 के स्टूडेंट्स की जो फ़ी लगी थी वो फ़िलहाल फिक्स फ़ी है जो पेमेंट करनी है। आफ्टर दैट अगर गवर्नमेंट जो है, अ, इंक्रीज फीस, अ, बताती है कि इस सेशन के लिए इतनी फ़ी होगी, तो जितनी भी इंक्रीमेंट होगा वो आपको वापस से दोबारा से पे करना पड़ेगा। ठीक है, तो गाइज़ ये आप लोगों के लिए ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन थी, आपको देख लेना है। फिर भी अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। और गाइज़ वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू गाइज़।